नमस्ते भाई बहनों, आप सबको मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज मैं आपको सुना रही Shiv Puran, तो ज़रूर सुनना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। बोलो शिव पार्वती माता पिता की जय हो। जय श्री कृष्णा, हरि बोल। और आज का हमारा अध्याय है काम रति विवाह। नारद जी ने पूछा, हे ब्रह्मा जी, इसके पश्चात क्या हुआ? आप मुझे इससे आगे की कथा भी बताइए। भगवान, काम और रति का विवाह हुआ या नहीं? आपके श्राप का क्या हुआ? कृपया इसके बारे में भी मुझे सविस्तार बताइए। बोलो शिव पार्वती माता पिता की जय हो। ब्रह्मा जी बोले, शिव जी के वहाँ से अंतर्धान हो जाने पर दक्ष ने काम से कहा, दक्ष दक्ष ने काम से कहा, हे कामदेव, आपके ही समान गुणों वाली परम सुंदरी एवं सुशीला मेरी कन्या को तुम पत्नी के रूप में स्वीकार करो। मेरी पुत्री सर्वगुण संपन्न है, मेरी पुत्री सर्वगुण संपन्न है तथा हर तरीके से आपके लिए सुयोग है। हे महातेजस्वी मनोभव, ये हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी और तुम्हारी इच्छा अनुसार कार्य करेगी। यह कहकर दक्ष ने अपनी कन्या कन्या जो पसीने से उत्पन्न हुई थी उसका नाम रति रख दिया था। तत्पश्चात कामदेव और रति का विवाह सोल्लास संपन्न हुआ। हे नारद, दक्ष की पुत्री रति बड़ी रमणीय, बड़ी सुंदर, बड़ी परम सुंदरी थी। उसका रूप लावण्य मुनियों को भी मोह लेता था। रति से विवाह होने पर कामदेव अत्यंत प्रसन्न हो गए, बहुत खुश हो गए। वे रति पर पूर्ण मोहित थे। उन्होंने वो रति पर पूर्ण मोहित थे। उनके विवाह पर बहुत बड़ा उत्सव हुआ। प्रजापति दक्ष पुत्री के लिए सुयोग्य वर पाकर बहुत खुश थे। दक्ष कन्या देवी रति भी कामदेव को पाकर धन्य हो गई थी। जिस प्रकार बादलों में बिजली शोभा पाती थी, उसी प्रकार कामदेव के साथ रति रति भी शोभा पा रही थी। बोलो शिव पार्वती माता पिता की जय हो। कामदेव ने रति को अपने हृदय सिंहासन में बिठाया तो रति को कामदेव ने रति को अपने हृदय सिंहासन में बिठाया तो रति भी कामदेव को पाकर उसी प्रकार प्रश्न हुई। जिस प्रकार श्री हरि को पाकर देवी लक्ष्मी उस समय आनंद और खुशी से सराबोर कामदेव और रति भगवान शिव का श्राप भूल गए। बोलो शिव पार्वती की जय हो, माता पिता की जय हो। सूत जी कहते हैं ब्रह्मा जी, सूत जी कहते हैं ब्रह्मा जी का यह कथन सुनकर महर्षि नारद बड़े प्रश्न हुए और हर्षपूर्वक बोले, हे महात्मने, आपने भगवान शिव की अद्भुत लीला मुझे सुनाई है। प्रभु, अब मुझे आप यह बताइए कि कामदेव और रति के विवाह के उपरांत सब देवताओं के सब देवताओं के अपने धाम चले जाने के बाद पितरों को उत्पन्न करने वाली ब्रह्मा कुमारी संध्या कहाँ गई? उनका विवाह कब और किसके साथ हुआ? संध्या के विषय में मेरी जिज्ञासा शांत कीजिए। बोलो शिव पार्वती माता पिता की जय हो। बोलो जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हरि बोल हरि बोल, जय माता दी। इससे आगे कल सुनाऊंगी।